दिली में बाढ़ की स्थिती का जाइजा लेने के लिए खुद केंद्री मंत्री मिनाक्षी लेखी जो है वो पहुची है लाल किले के पास हमारे साथ खुद यहाँ पर मिनाक्षी लेखी जी मौझूद है मैं पूरी तरफ पानी ही पानी लाल किले के पीछे और आगे की तरफ पानी था लेकिन आज वो 10-12 फुट पानी है और जो आधी बस डूबी हुई थी वो आज पूरी की पूरी डूबी हुई है तो स्थिती तो गंभीर है और दिली के पास एक विभाग है जिसका नाम flood control department है जिसका काम ही बाढ के समय से पहले तैयारी करने का है नालिया ठीक करने का है दिली में अव्यवस्था पैदा ना हूँ इसका इंतिजाम पहले से करने का है और आकलन का है कि आकलन में कितना पानी आ सकता है कौन-कौन से क्षेत्र है जो पानी के नीचे जाने की इस्तिती पैदा हो सकती है पानी जिस तरीके से इस बार आया है तीन मिटर उपर है पूरे निशले इलाकों के अंदर बाड का पानी जो है वो नजर आ रहा है किस तरीके की लोगों के पास जो सुविधाय होनी चाहिए वो नहीं है का तक मदद पुचाने की कोशिश जो है वो सरकार की तरफ से काम नहीं हो रहा और तकलीफ इसी वाद किये मैं नहीं कह रही कि बाड को रुका जा सकता है लेकिन आप पहले उसकी सूचना जो है वो दे सकते हैं आप लोगों की मदद कर सकते हैं आप प्लानिंग ठीक कर सकते हैं नालिया साफ कर सकते हैं इस बार नॉमली एक सूचना आती है कि बाड संबंदित जो विभाग है उसकी एक मीटिंग की सू पुछना भी नहीं आई और मुझे मालूम है कि पहले जो फ्लाट कंट्रोल डिपार्टमेंट में जब भी मीटिंग होती थी तो हम राजनीती से उपर उठके उन में जाते थे अधिकारियों को तमाम लोगों को काम करने के लिए कहते थे कि नालियां डी सिल्टिंग करो जो डी सिल्ट करके जो सिल्टिंग है उस सिल्ट को उठाओ ताकि वो वापस पानी के साथ बहना जाए प्लास्टिक की वेस्ट को अलग करें क्योंकि वो नालियों के मूँपर जाकर उसको रोकती है अगर कोई इलाके बाड़ से प्रभावित होने वाले खास्तों पर यमना के आसपास वाले उनको खाली करवाओ ताकि कोई डूबे नहीं पशू और व्यक्ति जो भी है उनको वहां से बचाया जाए तो इस तरीके की बातें नॉमली डिसकस होती थी इस बार को और अपनी जो कहने की बात है वो कहके भी आती थी दूसरा मेरे को ये भी पता चला है कि जो फ्लट कंट्रोल डिपार्टमेंट का बजट है उसका इस्तेमाल गयर नियमित तरीके से किया गया है MLS के बोर्ड लगाने के लिए तो क्षेत्र में जो MLS की एड़िटिस्मेंट वो पैसा फ्लट कंट्रोल विभाग का खर्च हो रहा है जो भी गयर नियमित है प्रधान मंत्री ने भी खुद डिली के उपराजय पाल और ग्रह मंत्री से डिली की जो इस्तिती है उस पर बाचित जो है उन्होंने फोन के जरीए की है देखे वो तो जो भी जो भी व्यक्त कंसर्ण है जनता के लिए जो भी उसके मतलब मदद पहुचानी अभी NDRF जो है वो आके काम कर रहा है मेरा उसमें यही कहना है कि दिली के मुखे मंत्री का व्यावार आप देखें हर्याना सरकार को यह काम कर रहा है ग्रह मंत्री जी आप यह करिए हिमाचल से यह हो गया वो हो गया पंजाब रास्ते में पढ़ता है बिना पंजाब के तो हिमाचल से पानी दिली नहीं पहुच रहा है उसको कुछ नहीं करना है और दिली की सरकार को तो बिल्कुल ही कुछ नहीं करना है जो तकलीफ है वो तकलीफ इस बात की है कि आप दूसरों को आदेश निर्दे को टिलक बिज को डूपते वह भी देखा है Minto Bridge को डूपते वे भी देखा है जिनकी आपको पता होता है आप जब कहते नहीं कि यह तो 48 साल बाद हुआ भाइस आप ऐसा नहीं है हर साल इसाने राके डूपते है след साल तकलीफ होती है हाट रिंग रोड पानी के नीचे आएगा शायद ये हर बार नहीं होता लेकिन चेत्रे जो पानी के नीचे आते हैं आपकी क्या तयारी थी आपने क्या काम किया वो तो बताईए या आपको अभी भी कुछ काम करना है उसको भी आप बताएंगे कोई आपक हम लोग आपके बताएंगे कि आपको स्कूल कोलने चाहिए बच्चों को परिवारों को कमरों में बिठाना चाहिए ताकि कम से कम शौचा ले उनके पास हो उनको बोजन की वेवस्ता उनके पास हो कुछ नहीं जी तकलीफ इस बात की है मिनाकशी लेखी केंडर्य मंत्री जीके साफ तरो पर कियना है कि दिली के अंदर जो विवस्ता इसवक्त चर्मराई हुई है उसके लिए दिली के मुख्य मंत्री को सजक होना चाहिए था इस तरीके की आपदा को लेकर के उनको सोचने चाहिए है कि क्या हलाता है एक तस्वीर आपको दिखा दे की लाल किले के अंदर से ये तस्वीरे लाल किले के बहार की किस तरीके से पूरी सड़क जो है वो लाबालब इस वक्त पानी से नजर आ रही है चारो और लालकिले का ये नजारा है अंदर से कि तस्वीरे की पूरा रिंग रोड पानी से इस वक्ट जो है वो भरा हुआ है खुद केंद्रे मंत्री इस वक्ट जो है वो इन इलाकों में पहुची है द्वाला करने के लिए क्याना परसंद लोकिंदर पंडे के साथ सुशान्त मेरा दिल्ली आज तक